तो दोस्तों मोटोरोला 15 फरवरी को अपना एक और बिल्कुल नया entry level smartphone Indian market में फ्लिपकार्ट के थ्रू लॉन्च करने जा रहा है। फ्लिपकार्ट के ऊपर आपने इसका टीजर पेज भी यहाँ पे देख लिया होगा। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं moto g04 के बारे में। अब एक बिल्कुल ही एंट्री लेवल स्मार्टफोन होने वाला है। डिफरेंट डिफरेंट कलर ऑप्शंस में आपको देखने को मिलेगा। दो स्टोरेज वेरिएंट्स के अंदर यहाँ पे आने वाला है, चार जीबी की रैम और चौंसठ जीबी की इंटरनल स्टोरेज और एक और आठ जीबी की रैम और एक सौ अट्ठाईस जीबी की इंटरनल स्टोरेज। अब मोटो ने खुद ही यहाँ पे सभी फीचर्स ऑलरेडी यहाँ पे कंफर्म कर दिए हैं। ये जो स्मार्टफोन है ग्लोबल मार्केट में भी ऑलरेडी यहाँ पे लॉन्च हो रखा है। तो चलिए स्पेसिफिकेशंस की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे बात की जाए डिस्प्ले की, तो यहाँ पे आपको 6.6 इंचेस का एक एच डी प्लस रेजोल्यूशन वाला पंच होल डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे आपको 90 हर्ट्ज का हाई रिफ्रेश रेट भी देखने को मिल जाता है, तो एक सही चीज यहाँ पे हो जाती है। लेकिन यहाँ पे जो चिपसेट दिया गया है ना, वही पुराना मोटो ऑलरेडी स्मार्टफोन्स में यूज कर चुका है। यहाँ पे हम बात करें यूनी एसओसी T606 के बारे में, जो कि एक बिल्कुल entry level 4G chipset यहाँ पर हो जाता है। रेयर साइड में आपको सिंगल ही कैमरा यहाँ पे देखने को मिलेगा, जो कि होने वाला है यहाँ पे 16 मेगापिक्सल का। एक और कैमरा जैसा लग रहा है, लेकिन वो यहाँ पे फ्लैश लाइट है मॉड्यूल के अंदर। इसके अलावा फ्रंट सेल्फी शूटर देखने को मिल जाएगा यहाँ पे आपको 5 मेगापिक्सल का। स्मार्टफोन को पावर देगी एक पाँच हज़ार एम एच की बैटरी और 15 वॉट्स की मोटोरोला की प्रोप्राइटरी फास्ट चार्जिंग को यहाँ पे सपोर्ट करने वाला है। लेकिन एक सही चीज ये होने वाली है कि भाई यहाँ पे आपको कम प्राइसिंग के अंदर ही एंट्री लेवल स्मार्टफोन के अंदर ही Android 14 out of the box यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। और मोटो का भाई क्लीन थोड़ा सा रहता है, मतलब बाकी ब्रांड से तो क्लीन ही रहता है ऑपरेटिंग सिस्टम, तो ये सही चीज हो जाती है। इसके अलावा यहाँ पे आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिल जाएगा, डॉल्बी एटमॉस साउंड का यहाँ पे आपको सपोर्ट देखने को मिलेगा, सिंगल स्पीकर ही हालांकि यहाँ पे आपको देखने को मिलने वाला है। तो हाँ ये चीज़ है। तो ओवरऑल कुछ इस तरह की बेसिक सी स्पेसिफिकेशन के साथ में आने वाला है moto g04 यहाँ पर 15 फरवरी को लॉन्च होने जा रहा है। अगर बात करी जाए इसकी प्राइसिंग की, तो देखिए मोटोरोला क्या है कि इससे पहले उनके छः सात हज़ार की प्राइस रेंज में स्मार्टफोन लॉन्च हो चुका है, दस हज़ार की प्राइस रेंज में भी है, तो उसके बीच का स्मार्टफोन यहाँ पे रहने वाला है। तो आप मान के चल सकते हैं इसकी प्राइसिंग यहाँ पे आपको सात से आठ हज़ार रुपये की इसके बेस वेरिएंट की यहाँ पे देखने को मिलने वाली है। तो सही है, जिनको अभी के टाइम पे एंड्रॉयड 14 के साथ में एक 4G स्मार्टफोन चाहिए उन लोगों के लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है जिनका बहुत ही कम बजट है। नहीं तो फिर दस हज़ार की प्राइसिंग में आपको मोटोरोला का यहाँ पे 5G स्मार्टफोन देखने को मिल रहा है, तो वो अभी भी एक बेटर ऑप्शन है। मैं तो यही बोलूँगा भाई इसको यहाँ पे स्किप कर देना, आ, बिल्कुल ही टाइट बजट है तो देख सकते हो। बाकी 15 फरवरी को देखते हैं आपको कैसा लगा मोटो का नया स्मार्टफोन, कमेंट सेक्शन में जरूर से बताना। और दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही, मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। बाकी चैनल पर मैं पहली बार आया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से दबा देना। और मैं मिलता हूँ हमेशा की तरफ से नेक्स्ट वीडियो में, तक के लिए बाय एंड टेक केयर।